नमस्कार, मैं हूं दीपिका पांडे और आप देख रहे हैं khabar todaynews. सरकारी नौकरी लगवाने के नाम पर कानपुर समेत कई शहरों के सैकड़ों बेरोजगारों से करोड़ों रुपए की ठगी करने के आरोपी अंबेडकरनगर निवासी दुर्गाशरण मिश्र और लखनऊ निवासी आयुर्वेद विभाग के डॉक्टर राजेश राम को शनिवार को STF ने लखनऊ से गिरफ्तार कर लिया। STF काफी समय से आरोपियों की तलाश में जुटी थी। गिरोह में कई अन्य लोग भी शामिल हैं, जिसमें से कई STF की हिरासत में हैं और उनसे पूछताछ भी जारी है। ऑर्डनेंस फैक्ट्री के कई कर्मचारियों को दुर्गाशरण मिश्र ने उनके बेटों आदि की फूड कारपोरेशन ऑफ इंडिया में नौकरी लगवाने का झांसा दिया था। प्रत्येक से दो-चार लाख रुपए लिए थे। नौकरी न लगने पर पिछले साल जुलाई में फजलगंज थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इसमें सैकड़ों पीड़ित सामने आए थे। कार्रवाई न होने पर इंटक के पदाधिकारियों ने STF चीफ अमित यश से मुलाकात कर जानकारी साझा की, जिसके बाद STF लखनऊ की टीम ने शनिवार को अंबेडकरनगर निवासी दुर्गाशरण मिश्र और लखनऊ में आयुर्वेद विभाग के डॉक्टर राजेश राम को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ में दोनों ने अपना जुर्म भी कबूला है। STF के मुताबिक राजेश व दुर्गाशरण पिछले डेढ़ दशक से ठगी का गिरोह चला रहे थे। दोनों पर कानपुर, लखनऊ, अयोध्या समेत कई शहरों में एक दर्जन से अधिक मुकदमे दर्ज हैं। दुर्गाशरण पर अयोध्या पुलिस ने पंद्रह हजार रुपए का इनाम भी घोषित किया था। आरोपी डॉक्टर राजेश राम लखनऊ के जानकीपुर इलाके का रहने वाला है। वर्तमान में उसकी तैनाती रायबरेली में है। STF के मुताबिक आरोपी रेलवे, एफसीआई, इंडियन ऑयल, सचिवालय, सेना समेत कई अन्य विभागों में नौकरी लगवाने का दावा करते थे। रकम लेने के बाद ईमेल पर फर्जी पत्र भी भेजते थे। उसके बाद लखनऊ में एक एक महीने की ट्रेनिंग करवाते थे। यहां तक एक महीने की सैलरी भी देते थे, जिससे लोगों को यह यकीन हो जाता था और बचे हुए लाखों रुपए भी दे देते थे। कुछ समय पहले STF ने इस ट्रेनिंग सेंटर पर छापा मारकर 18 लोगों को गिरफ्तार कर जेल भी भेजा था। अभी के लिए बस इतना ही। ऐसी ही अन्य खबरों के लिए बने रहें khabartodaynews के साथ।